हेलो बच्चों।
जब मैं छोटा बच्चा था मैं बड़ी शरारत करता था, अब मैं बड़ा हो गया हूँ पढ़ाई पढ़ाई करता हूँ। जब मैं छोटा बच्चा था मैं ट्विंकल ट्विंकल करता था, अब मैं बड़ा हो गया हूँ Function Function करता हूँ। Function में हमारे नए Function की भन्नाट एंट्री हो चुकी है और हमारे आज के Function का नाम है Greatest Integer Function. आज की क्लास में जो हम Function सीखने वाले हैं वो है greatest integer function. Greatest integer function एक ऐसा Function है जो पूरी कैलकुलस में प्रयोग में लाया जाता है, कैलकुलस के हर चैप्टर में देखने को मिलता है और मैंने देखा है स्टूडेंट्स इससे काफी दुखी रहते हैं। हम Greatest Integer Function की सारी प्रॉपर्टीज, सारे बेसिक्स इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। जितनी बातें Greatest Integer Function के बारे में मैं आपको सिखाने वाला हूं, आप मान लीजिए उतनी ही बातें होती हैं। उन्हीं बातों से आप जेईई लेवल हो चाहे आपका बोर्ड लेवल हो, जो भी लेवल हो, सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। थ्योरी उतनी ही है। फिर हम कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे तो Greatest Integer Function में आपकी हो जाएगी भन्नाट मास्टरी। तो शुरुआत करते हैं Greatest Integer Function के साथ। तो आज का जो हमारा Function है वो है Greatest Integer Function. कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसको? Fx is equal to, fx is equal to square bracket x। Greatest integer function को स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज करके डिनोट किया जाता है। ये जो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं ये डिनोट करती हैं, this denotes greatest integer function. अब जब हमारे पास क्वेश्चंस में स्क्वायर ब्रैकेट लगी हुई हो, ध्यान से सुनना, जब हमारे पास क्वेश्चंस में स्क्वायर ब्रैकेट्स लगी हुई हो तो वो जो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं वो हो सकता है सिंपल स्क्वायर ब्रैकेट्स हो, और ये भी हो सकता है कि वो Greatest Integer Function वाली स्क्वायर ब्रैकेट्स भी हो। अगर वो नॉर्मल स्क्वायर ब्रैकेट्स होंगी, सिंपल स्क्वायर ब्रैकेट्स होंगी, तो क्वेश्चन में लिखा नहीं होगा कि स्क्वायर ब्रैकेट जो है वो Greatest Integer Function को डिनोट करती हैं। लेकिन अगर ये square bracket greatest integer function वाली स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं तो क्वेश्चन में ये मेंशन किया जाएगा कि these brackets denotes greatest integer function, जैसा कि मैंने यहां पे लिखा है, इस प्रकार से क्वेश्चन में भी लिखा होगा कि ये जो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं Greatest Integer Function को डिनोट करती हैं। तो Greatest Integer Function जो है उसको अपन डिनोट करते हैं इस प्रकार से स्क्वायर ब्रैकेट से। क्लियर है? और मैं आपको बता दूं Greatest Integer Function का एक और नाम है, इसको स्टेप वाइज Function भी बोलते हैं, स्टेप अप Function भी बोलते हैं। ठीक है, greatest integer function is also known as, also known as step wise function.
स्टेप वाइज Function. कुछ लोग इसको फ्लोर Function के नाम से भी जानते हैं, फ्लोर Function, ठीक है। लेकिन ज्यादा पॉपुलर जो नेम है इसके वो है Greatest Integer Function या फिर स्टेप वाइज Function. क्लियर है। अब देखते हैं कि ये जो Function है बिहेव कैसे करता है, Greatest Integer Function कैसे बिहेव करता है, आइए समझते हैं। Greatest Integer Function में जब अपन इनपुट डालते हैं कोई इंटीजर, सबसे पहले तो ये बात समझनी है, जब कोई इंटीजर इनपुट डालेंगे तो ये आउटपुट दे देगा यूँ का यूँ सेम इंटीजर, मतलब इंटीजर पे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इंटीजर पे इस Function को लगाओगे तो यहां पे सेम इंटीजर आपका आउटपुट आएगा। इंटीजर पे अगर आप लगाओगे, इंटीजर पे अगर आप लगाओगे तो सेम इंटीजर आपका जो है वो आउटपुट आएगा, ठीक है ना। नेगेटिव का इंटीजर भी लगा लीजिए आप, आप नेगेटिव का इंटीजर भी अगर आप इनपुट में डालेंगे तो आउटपुट में यूँ का यूँ बाहर निकल के आ जाएगा, ठीक है। यहां पे देखिए जीरो मैंने डाल दिया तो आउटपुट में कितना आ गया, जीरो। यहां पे देख सकते हैं पॉजिटिव में आपने इनपुट डाला तो आउटपुट भी क्या आया, पॉजिटिव। नेगेटिव में डाला तो देखिए यूँ का यूँ नेगेटिव में आंसर आ गया, इंटीजर यूँ का यूँ बाहर आ गया, और जीरो डाला तो जीरो बाहर आ गया। तो Greatest Integer Function का क्या बिहेवियर है कि अगर इसमें अपन ने कोई इंटीजर अगर एज एन इनपुट डाल दिया तो यूँ का यूँ आउटपुट में आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर कोई इंटीजर अपन नहीं पुट करते हैं तब इसको समझने, आ, समझने वाला खेल है। अगर अपन ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर कोई नॉन इंटीग्रल वैल्यू डालते हैं, जैसे कि मैंने इसमें डाल दिया मान लो 2.1, मैं बात कर रहा हूं नॉन इंटीग्रल वैल्यूज की, तो 2.1 इनपुट में डाला है तो ये जो आंसर देगा वो 2.1 से जस्ट छोटा इंटीजर होगा। 2.1 से जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो है 2, तो आंसर कितना दे देगा ये 2 दे देगा। 2.1 से जस्ट छोटा जो इंटीजर, जस्ट छोटा जो इंटीजर है 2, वो इसका जो है आंसर आ जाएगा। अगर मान लो, अगर मान लो इसमें अपन डाल दें 3.4 डाल दें, 3.4 अगर इसके अंदर डाल दें तो क्या आंसर देगा ये 3.4 से जस्ट छोटा, जस्ट छोटा कौन है, 3 है, 3 है, जस्ट छोटा कौन सा इंटीजर है, 3 है, तो ये अपना आंसर कितना दे देगा, 3 दे देगा, ठीक है ना। तो अगर आप इंटीजर डालते हैं इसके अंदर, ध्यान से सुनिए, बातों को ध्यान से सुनिए, अगर आप इसके अंदर कोई इंटीग्रल एंट्री डालते हैं तो यूँ का यूँ आउटपुट बाहर आ जाता है। लेकिन अगर आप नॉन इंटीग्रल एंट्रीज इसके अंदर डालते हैं Greatest Integer Function के अंदर, ठीक है ना, तो आ, ये जो है, ये जो एंट्री आपने डाली उससे जस्ट छोटा जो इंटीजर है ना वो आंसर देगा। जैसे अगर अपन डाल दें इसमें 9.8 डाल दें तो 9.8 इसके अंदर डालेंगे तो 9.8 से जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो है 9, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका 9। नेगेटिव नंबर डाल के देख लेते हैं, टेंशन क्यों ले रहे हो आप। अगर आप नेगेटिव नंबर डाल देंगे, नेगेटिव नंबर डाल देंगे तो माइनस फाइव पॉइंट सेवन से जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो है माइनस सिक्स। माइनस फाइव पॉइंट सेवन से जस्ट छोटा इंटीजर कितना है, माइनस सिक्स, तो आंसर कितना आ जाएगा, माइनस सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अगर इसमें अपन ने डाल दिया माइनस जीरो पॉइंट एट, तो माइनस जीरो पॉइंट एट से जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो है माइनस वन, तो ये अपना आंसर कितना दे देगा, माइनस वन दे देगा, ठीक है ना। यहां पे देखिए पॉजिटिव में, पॉजिटिव जो ये नॉन इंटीग्रल वैल्यूज हैं इनमें देखा जा सकता है सीधा उठ के आंसर आ जाता है, सीधा उठ के आंसर आ जाता है, ठीक है ना। लेकिन नेगेटिव नंबर्स में आप देखोगे तो इससे एक कम आंसर आता है, ठीक है ना, इससे एक कम आंसर आता है, करेक्ट है। लेकिन फंडा जो है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि इंटीग्रल एंट्री अगर Greatest Integer Function में डाली जाएंगी तो यों का यों आंसर आएगा, और अगर नॉन इंटीग्रल एंट्री आप डालेंगे तो जो वैल्यू आप ले रहे हैं उससे जस्ट छोटा जो इंटीजर है, जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो हमारा एज एन आउटपुट हमको मिल जाएगा। क्लियर है? तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो Greatest Integer Function x है इसको देखिए, ये जो आपने ब्रैकेट लगाई है, ये ब्रैकेट लगा के जो आपने यहाँ पे x लिखा है इसके अंदर, इसको रीड कैसे करते हैं, इसको रीड ऐसे किया जाता है, read as, read as greatest integer x, greatest integer, greatest integer x, इसको आप यूं रीड कर सकते हो, ठीक है ना, read as greatest integer x, या फिर आप जो है इसको यूं भी बोल सकते हो ब्रैकेटेड एक्स, ब्रैकेटेड एक्स ऐसा भी बोल सकते हो आप। जो है इसको ब्रैकेटेड एक्स बोल लीजिए, इसको ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स बोल लीजिए, और कुछ लोग शॉर्ट में इसको ग्रेटेस्ट एक्स भी बोल देते हैं। तीनों ही एक ही चीज है, एक ही माया के नाम है, तीनों में से कुछ भी बोल लीजिए आप, बात बिल्कुल बराबर है। रिप्रेजेंटेशन एकदम क्लियर है, बोला कैसे जाता है ये एकदम क्लियर है, बिहेवियर कैसे होता है I hope ये भी एकदम क्लियर होगा। बिहेवियर I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस Function का बिहेवियर कैसे होता है। बात समझ में आ रही है आपको? ये हमेशा जो आउटपुट में देता है, ध्यान से देखिए इसके आउटपुट्स को ध्यान से देखिए आप, इसके, इसके जो आउटपुट्स है ना, इसके जो आउटपुट्स हैं उनको ध्यान से देखिए, सारे आउटपुट्स इंटीजर हैं, इसलिए इसको इंटीजर Function बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Integer Function. क्यों बोलते हैं इसको इंटीजर Function? क्योंकि इस Function के जो सारे आउटपुट्स जो हैं वो हमारे इंटीजर्स हैं। अगर अपन इनपुट्स की बात करें तो इनपुट देखिए आप, यहां पे मैंने इंटीजर भी डाले हैं, इनपुट यहां पे देखिए मैंने नॉन इंटीजर्स भी डाले हैं, इनपुट देखिए आप मैंने जीरो भी डाला है, इनपुट देखिए आप यहाँ पे पॉजिटिव में भी काफी कुछ सामान डाला है, नेगेटिव की बात करें तो नेगेटिव में भी मस्त मस्त चीजें डाली हैं हमने, नेगेटिव चीजें भी डाली हैं, नेगेटिव खुरापाती चीजें भी डाली हैं हमने। तो कहने का मतलब यह है, हमने इसमें इनपुट की बात करें तो नेगेटिव भी डाला है, पॉजिटिव भी डाला है, जीरो भी डाला है, इंटीजर भी डाला है, नॉन इंटीग्रल वैल्यू भी डाली है। इनपुट में तो यह सब कुछ एक्सेप्ट करता है, इनपुट में तो बोलता है भाई आने दो, नो प्रॉब्लम, आने दो, सारी वैल्यूज जो हैं वो हमारी जम जाएंगी, अपने को कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आउटपुट में ये हमको सिर्फ इंटीजर देता है। आउटपुट में क्या देता है? सिर्फ इंटीजर देता है। देखिए आउटपुट में सिर्फ इंटीजर मिलता है। इनपुट जो है ना, इनपुट, इनपुट में कोई भी वैल्यू डाल सकते हो आप, कोई भी रियल वैल्यू डाल सकते हो आप। तो एक बात एकदम साफ है कि इस Function की जो डोमेन होगी, इस Function की डोमेन होगी वो माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी, कोई भी रियल नंबर आप डाल सकते हो, इसकी जो डोमेन होगी वो होगी माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। ध्यान दें इस बात के ऊपर, डोमेन इस Function की होगी माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। और इस Function की जो रेंज होगी, इस Function की जो रेंज होगी वो होगी जेड। जेड बोले तो इंटीजर्स का सेट। जेड क्या होता है, मैंने सेट्स चैप्टर में आपको सिखाया था कि जेड जो है वो सारे इंटीजर्स एक सेट में लिख दो, सारे इंटीजर्स को अगर आप एक सेट में लिख दोगे तो उस सेट का नाम होता है जेड। तो जेड क्या है हमारा, इंटीजर्स का सेट है, ठीक है। तो रेंज जो होगी, रेंज में इंटीजर्स हैं, रेंज में सारे इंटीजर्स हैं। इसके देखिए सारे integral value as an output देने की कैपेसिटी इसकी है, अलग अलग इनपुट डालेंगे तो अलग अलग आउटपुट इसका जो है आ जाएगा। आ, मतलब सारे जो आउटपुट इसके देखिए इंटीजर्स हैं और हर इंटीग्रल आउटपुट देने की टेंडेंसी इसकी है, आ, कोई ना कोई इनपुट मिल ही जाएगा किसी आउटपुट पे। बात समझ आ रही है आपको? तो जो रेंज है इस Function की वो है सारे इंटीजर्स, रेंज हमारी इंटीजर्स हैं सारे के सारे। डोमेन क्लियर है एकदम, डोमेन में कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है रियल नंबर्स में जो ना हो। डोमेन इसकी है माइनस इंफिनिटी से लेकर के इंफिनिटी तक के सारे रियल नंबर्स, क्लियर है। तो I hope ये Greatest Integer Function का बिहेवियर क्लियर है, डोमेन रेंज क्लियर है, बोला कैसे जाता है, ये सारी बातें क्लियर है। मूव करते हैं आगे, थोड़ा सा और इसको डिटेल में बिहेवियर समझते हैं Greatest Integer Function का। मुझे एक बात बताएं कि रूट टू का Greatest Integer Function क्या होगा? रूट टू का Greatest Integer Function सोचिए जरा, रूट टू का Greatest Integer Function क्या होगा? दोस्तों रूट टू का Greatest Integer Function होगा वन। क्यों होगा? क्योंकि जो रूट टू है, रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर के आसपास की वैल्यू, लगभग इतना होता है। तो रूट टू का Greatest Integer Function जब अपन निकालेंगे तो अपने को इसका Greatest Integer Function निकालना पड़ेगा। तो इसका Greatest Integer Function कितना होगा? इससे जस्ट छोटा इंटीजर, और इससे जस्ट छोटा इंटीजर कौन है? वो है वन। ठीक है, एक और सवाल है, आप मुझे बताएं कि रूट थ्री प्लस वन का Greatest Integer Function क्या होगा? जो रूट थ्री प्लस वन का Greatest Integer Function है वो होगा टू। क्यों होगा? क्योंकि जो रूट थ्री है, रूट थ्री वैल्यू है लगभग वन पॉइंट सेवन थ्री टू के आसपास की वैल्यू है, ठीक है ना। अगर इसमें आप एक जोड़ देंगे, इसमें अगर आप एक जोड़ देंगे तो ये टू पॉइंट सेवन थ्री टू के आसपास की वैल्यू बन जाएगी, और इस टू पॉइंट सेवन थ्री टू के आसपास की जो वैल्यू है, इससे जस्ट छोटा इंटीजर देखें तो वो है टू। तो इसका जो है Greatest Integer Function वो कितना मिलेगा अपने को? टू मिलेगा। तो रूट थ्री प्लस वन का greatest integer function that will be equal to two. अब मुझे एक बात बताएं कि पाई का Greatest Integer Function क्या होगा? आप मुझे बताएं कि जो पाई है, पाई आप जानते हैं ना, सर्कल का एरिया होता है pi r square. Pi r square में जो पाई होता है सब लोग उससे परिचित है, सब लोग जानते हैं। तो पाई का Greatest Integer Function कितना होगा?
पाई का Greatest Integer Function होगा थ्री। काहे को होगा भाई? क्योंकि जो पाई है, पाई होता है three point one four one five के आसपास की वैल्यू। पाई कितना होता है? Three point one four one five के आसपास की वैल्यू। तो इसका Greatest Integer Function अगर आप लेंगे तो जस्ट छोटा इंटीजर कितना है? थ्री। तो पाई का Greatest Integer Function हो जाएगा हमारा थ्री। मैंने आपको एक खूबसूरत इरेशनल नंबर से मिलवाया था जल्दी ही आ, पिछले कुछ लेक्चर्स में, आ, उसका नाम था ई। तो वो जो इरेशनल नंबर ई है जिसको आइलर कांस्टेंट बोलते हैं, जिससे मैंने आप लोगों को मिलवाया था, अगर मैं ई का Greatest Integer Function ले लूं तो आंसर कितना आएगा? ई का Greatest Integer Function ले लूं तो आंसर कितना आएगा? टू आएगा। क्लियर है एकदम? अगर मैं minus two thousand twenty point five का Greatest Integer Function ले लूं, है ना, तो इसका आंसर कितना आएगा? इसका आएगा माइनस टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, क्योंकि इससे जस्ट छोटा, इससे जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो है minus two thousand twenty one. I hope एकदम, एकदम क्लियर होगा आपको कि Greatest Integer Function जो है वो इसे जस्ट छोटा इंटीजर एज एन आंसर देता है, ठीक है ना। अब देखो ग्राफिकल मीनिंग समझने की कोशिश करना, ग्राफिकल मीनिंग समझने की कोशिश करना Greatest Integer Function का, ठीक है ना। मैं आपको ग्राफिकल मीनिंग समझाता हूं, ग्राफिकल विजुअल मीनिंग समझाता हूं इनफैक्ट, ठीक है ना। विजुअल मीनिंग समझो आप, visual meaning of, visual meaning of greatest integer function. मैं आपको Greatest Integer Function का मीनिंग समझाता हूं रियल नंबर लाइन पे। मान लो आपने एक रियल नंबर लाइन ले ली, आपने एक रियल नंबर लाइन ले ली, इसके बिल्कुल बीच में पॉइंट ले लिया मैंने जीरो, ठीक है ना। यहां होता है माइनस इंफिनिटी, यहां होता है प्लस इंफिनिटी, यहां होता है माइनस इंफिनिटी, यहां होता है प्लस इंफिनिटी, ठीक है। बीच में जो है ध्यान से देखिए, बीच में यहां पे देखिए ये इंटीजर्स हैं, ये हैं इस प्रकार से इंटीजर्स, यूं इस प्रकार से, ठीक है। और यहां ले लेता हूं minus one, minus two, minus three और इस तरीके से, ठीक है। तो आ, तो जो है आ, मुझे एक बात बताएं कि आ, मुझे एक बात बताएं, यहां कोई नंबर है, ठीक है ना, यहां कोई नंबर है x, ध्यान से देखें आप, यहां कोई नंबर ले लिया मैंने x, ध्यान से देखें, अगर आप यहां कोई नंबर x ले लेते हैं, ध्यान से देखें, यहां कोई नंबर अगर आप x ले लेते हैं, यहां अगर मैं मान लो कोई नंबर x ले लूं, तो इस नंबर का जो Greatest Integer Function होगा वो ये वाला इंटीजर होगा। ये समझना है अपने को। इससे जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो ये है, ये जो नंबर है टू, ये इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर x होगा। बात समझ आ रही है? अगर मान लो मैं कोई यहां नंबर ले लेता हूं, यहां कोई नंबर ले लेता हूं, y ले लिया मैंने मान लो, तो इससे जस्ट छोटा नंबर जो है वो ये है, तो इससे जस्ट छोटा इंटीजर, जस्ट छोटा नंबर नहीं, जस्ट छोटा इंटीजर ये है, तो जो तीन है ये ग्रेटेस्ट इंटीजर y है। बात समझ आ रही है? तो रियल नंबर लाइन पे अगर अपने को मालूम है कि नंबर कहां लोकेटेड है, रियल नंबर लाइन पे अपने को मालूम है कि नंबर कहां लोकेटेड है, मान लो नंबर कोई यहां है, ठीक है ना, यहां एक कोई नंबर है, मान लो z है, यहां कोई नंबर z है, उसका अगर मुझसे पूछे कि इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर बताइए कितना होगा, इसका ब्रैकेटेड y, ब्रैकेटेड z बताइए कितना होगा, तो मैं कहूंगा इससे जस्ट छोटा इंटीजर माइनस थ्री, तो माइनस थ्री जो होगा वो होगा bracketed z, greatest integer z। Clear एकदम? तो विजुअली आप समझ सकते हैं कि जो Greatest Integer Function है वो आ, किसी भी नंबर का अगर लेना हो तो उसे जस्ट छोटा इंटीजर हमें as an output, as an answer दे देता है। क्लियर एकदम? तो चलिए जरा आगे मूव करते हैं। Greatest Integer Function के बारे में कुछ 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 चीजें आई होप आप लोग जान चुके हैं। अब थोड़ा टेक्निकल डेफिनेशन जो है ना ग्रेटेस्ट इंटीजर की, वो मैं लिख रहा हूं और आप उस डेफिनेशन को समझने का प्रयास करना, ठीक है ना। Greatest Integer Function की टेक्निकल डेफिनेशन मैं यहां पे लिख रहा हूं, उसके बाद मैं ग्राफ भी इसका बनाऊंगा, आप समझने की कोशिश करना। अगर f x equal to greatest integer x यहां पे लिखा है, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स को समझते हैं। ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स जो है, this is the, this is the greatest integer. मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इसका नाम ग्रेटेस्ट इंटीजर ही क्यों पड़ा, ठीक है ना। Bracketed x is the greatest integer, greatest integer, greatest integer less than और इक्वल टू एक्स। इसके डेफिनेशन ये है। अगर कोई पूछे कि ग्रेटेस्ट एक्स का मीनिंग क्या है, तो इसकी जो आ, इसकी जो टेक्निकल डेफिनेशन है वो मैंने लिख दी कि greatest x is the greatest integer less than और इक्वल टू एक्स। कहने का मतलब क्या हुआ कि आप देखिए, आपने लिख दिया 3.7 का ग्रेटेस्ट इंटीजर, ठीक है ना। तो 3.7 का ग्रेटेस्ट इंटीजर आपने लिख दिया, तो इससे छोटे, यहां पे लिखा लेस देन और इक्वल टू एक्स, ये जो एक्स है हमारा, इसके बराबर और इससे छोटे इंटीजर्स आप लिखो एक बार। इसके बराबर तो कोई इंटीजर है नहीं, इससे छोटे लिखिए आप 3, 2, 1, 0, minus one and so on. इससे छोटे जितने भी इंटीजर्स हैं, इससे छोटे जितने भी इंटीजर्स हैं, उनमें जो ग्रेटेस्ट है वही इसका आंसर है। इनसे छोटे जितने भी इंटीजर्स हैं उसमें जो ग्रेटेस्ट है वो इसका आंसर है। बात समझ में आ रही है आपको? उसी प्रकार से अगर मैं लिख दूं minus four point five, minus four point five के इक्वल या फिर उससे छोटे, इक्वल तो कोई है नहीं, इससे छोटे इंटीजर्स लिखिए आप, minus five, minus six, minus seven, minus eight, ये इससे छोटे इंटीजर्स हैं। इन छोटे इंटीजर्स में जो ग्रेटेस्ट है, ये जो ग्रेटेस्ट है ये इसका आंसर होगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इसका जो आंसर है वो इंटीजर है जो सबसे बड़ा है इससे छोटे इंटीजर्स में या इसके बराबर या इससे छोटे इंटीजर्स में। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अगर मान लो मैं लिख दूं ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 8, तो इसके बराबर और इससे छोटे इंटीजर लिखिए आप, इसके बराबर और इसके छोटे इंटीजर्स लिखिए आप, इनमें सबसे जो बड़ा है वो इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर ग्रेटेस्ट इसलिए पड़ा क्योंकि ये इसके छोटे वालों में या बराबर वालों में सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ा इंटीजर आंसर देता है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? और ये इंटीजर आंसर देता है इसलिए इंटीजर है, सबसे बड़ा होता है, बड़ा इंटीजर है छोटे वालों में, तो इसका मतलब ग्रेटेस्ट है और इंटीजर है और Function तो यह है ही, तो इसलिए इसको बोला जाता है Greatest Integer Function. क्या बोला जाता है? Greatest integer function. I hope एकदम क्लियर होगा आपको, I hope एकदम क्लियर होगा आपको, होना ही होगा क्लियर, ठीक है। चलिए, तो इसकी टेक्निकल डेफिनेशन अपने को एकदम क्लियर है। तो f x equal to greatest x जो है ना, आ, उसके बारे में अपन ये बोल सकते हैं कि जो ग्रेटेस्ट एक्स है ना, ग्रेटेस्ट एक्स और एक्स में ग्रेटेस्ट एक्स छोटा भी हो सकता है इससे और बराबर भी हो सकता है। सबसे पहली बात तो ये नोट करने वाली है कि आ, जो ग्रेटेस्ट एक्स है, जो ब्रैकेटेड एक्स है वो एक्स से छोटा मिलेगा या बराबर मिलेगा। जैसे मान लो 3.7 का ले लिया अपन ने, तो इसका आंसर 3 आया, ठीक है ना। तो ये जो वैल्यू आई है ना, ये जो वैल्यू 3 आई है, ये 3.7 से एक्स से छोटी आई है, ठीक है ना। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर 3.7 और 3.7 में कंपेयर किया जाए तो 3.7 बड़ा है, मतलब x जो है वो ग्रेटेस्ट x से बड़ा मिलेगा। x ग्रेटेस्ट x से क्या मिलेगा? बड़ा मिलेगा। बराबर भी मिल सकता है, बराबर मिल सकता है अगर आप इंटीजर ले लें कोई, जैसे आपने इंटीजर ले लिया, इंटीजर ले लिया तो x की जो वैल्यू है और ग्रेटेस्ट x की जो वैल्यू है वो बराबर है, तो इसका मतलब x और ग्रेटेस्ट x बराबर तब होंगे जब x इंटीजर हो, अदरवाइज x बड़ा होगा, ग्रेटेस्ट x हमेशा छोटा होगा। क्लियर है एकदम? अरे बात समझ में आ रही है क्या भाई? ठीक है ना। लल्लू बात नहीं कर रहे अपन, अपन ढंग की बात कर रहे हैं, और ढंग की बात करने के लिए ढंग से समझना होता है, कॉन्सेंट्रेट करना होता है। लल्लू बातें करने, लल्लू बातें करेंगे तो फिर समझने की ज्यादा जरूरत नहीं है, फिर तो देखते रहो आप, ठीक है ना। ढंग की बातें अगर करनी है, ढंग की बातें अगर समझनी है तो कॉन्सेंट्रेट करना होगा, बुद्धि लगानी होगी, दिमाग लगाना होगा। मुझे मालूम है आप लगा रहे हैं और अच्छे से लगाइए, स्क्रीन पे बिल्कुल अपनी नजरें गड़ा के देखिए, क्योंकि ग्रेटेस्ट एक्स का आज सारा निचोड़ निकालने वाले हैं अपन। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? निचोड़ निकालेंगे, भाई है करके मानेगा। देखिए इधर डोमेन एकदम क्लियर है, domain of function is all real numbers. मैंने आपको बताया था कि x की जगह पे कुछ भी इनपुट डाल सकते हो आप, जीरो डालिए, माइनस वन डालिए, माइनस टू डालिए, माइनस थ्री डालिए, माइनस जीरो पॉइंट वन डालिए, माइनस जीरो पॉइंट टू डालिए, माइनस सेवन पॉइंट नाइन डालिए, जो मर्जी वो डालिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई भी इनपुट हो, ग्रेटेस्ट एक्स जो है अपना वो इसको बुलाएगा, बोलेगा एक्सेप्टेड है, नो प्रॉब्लम। लेकिन इसके जो आउटपुट हैं, इसकी जो रेंज है वो सिर्फ इंटीजर्स हो सकती हैं, और सारे इंटीजर्स के सेट को जेड से डिनोट करते हैं, तो इसका मतलब मैंने बोल दिया जेड जो है इसकी रेंज होगी। अब ग्राफ बनाने की बारी है, अब ग्राफ बनाने की बारी है, ध्यान से देखिए ग्राफ कैसे बनेगा। ये लगा ली मैंने एक्स एक्सिस, ये लगा ली है मैंने वाई एक्सिस और ये हमारा है ओरिजिन। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये क्या है, ओरिजिन है, ठीक है। अब कुछ बातें ध्यान से देखिए आप। मैं ये बोलता हूं कि 0.1 का Greatest Integer Function कितना है, 0 होगा। 0 का Greatest Integer Function कितना है, वो भी 0 होगा। ध्यान से देखें, 0 का Greatest Integer Function 0 है, 0.1 का ब्रैकेटेड एक्स कितना है, 0 है। अब जो है ब्रैकेटेड 0.2 कितना है, वो भी 0 होगा। ब्रैकेटेड 0.3 कितना है, वो भी 0 होगा। ये सिलसिला चलता रहेगा। ब्रैकेटेड 0.9 भी 0 होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर 0.99 भी 0 होगा। मतलब 0 से लेकर के मैं आगे बढ़ता रहा, इनपुट बढ़ाता रहा, लेकिन आउटपुट 0 ही आता रहा, आउटपुट कांस्टेंट 0 आता रहा। अब 0 से आगे चलते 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 1 वो नंबर होगा, 1 वो नंबर होगा जिसका आउटपुट बदलेगा और 1 आएगा। 1 के जस्ट अगला, 1 के बाद के नंबर्स को देखें, मान लो 1.1 ले लेता हूं, इसका आउटपुट भी 1 आएगा। 1.2 का आउटपुट ले लिया, वो भी 1 आएगा। ऐसा करते हुए 1.9999 इसका आउटपुट भी 1 आएगा। 2 वो ऐसा नंबर आने वाला है जिसका आउटपुट 2 आएगा। तो यहां पे देखिए, इस पैटर्न को समझिए कि जब इनपुट 0 से लेकर के, जब इनपुट 0 से लेकर के हमारा 1 तक है, 0 से लेकर के 1 तक जब इनपुट है तो आउटपुट हमारा, आउटपुट जो है हमारा वो 0 ही रहेगा। जैसे ही 1 इनपुट हो गया, जैसे ही 1 इनपुट हो गया, आउटपुट भी हमारा 1 हो गया। 1 कोमा 1 पे Function शिफ्ट कर गया, 1 कोमा 1 पे Function शिफ्ट कर गया। और जैसे ही हमारा 1 से आगे इनपुट बढ़ेगा, इनपुट हमारा 2 तक आने में, इनपुट जब तक 2 आएगा तब तक हमारा आउटपुट जो है वो 1 ही रहेगा। 1 और 2 के बीच का कोई भी नंबर ले लीजिए, 1 और 2 के बीच का कोई भी नंबर ले लीजिए, चाहे 1.1 ले लें, 1.2 ले लें, 1.3 ले लें, 1.9 ले लें, 1.999 ले लें, 1 और 2 के बीच का कोई भी नंबर आप ले लें, उसका आउटपुट हमेशा, उसका आउटपुट हमेशा क्या रहना है, 1 रहना है। और 2 पे आते ही आउटपुट 2 हो जाएगा और ये प्रोसेस इसी प्रकार चलती रहेगी। 2 पे आते ही आउटपुट 2 हो जाएगा और फिर 3 पे आते ही आउटपुट 3 हो जाएगा, 4 पे आते ही आउटपुट 4 हो जाएगा। और इस प्रकार से, इस प्रकार से इस Function का ग्राफ बनने वाला है। इस प्रकार से इस Function का ग्राफ बनने वाला है। करेक्ट है एकदम। तो ऐसा ग्राफ बनेगा इसका। पीछे भी बिल्कुल इसी प्रकार से ग्राफ बनेगा, देखिए ध्यान से, पीछे भी जो है वो इसी प्रकार से ग्राफ बनेगा। क्लियर है एकदम। पीछे भी जो ग्राफ बनेगा वो बिल्कुल इसी प्रकार का ग्राफ होगा, ठीक है ना। यहाँ जो है x माइनस वन है, यहाँ x माइनस टू है, यहाँ x माइनस थ्री है, ठीक है। जब x जीरो से माइनस वन होगा, जब x जीरो से माइनस वन होगा, उस केस में इसका आउटपुट क्या होगा, माइनस वन होगा। तो आप देख लीजिए, ये मैंने बना दिया इनपुट आउटपुट के बीच का relation, जिसको बोलते हैं ग्राफ। तो ये मैंने बना दिया Greatest Integer Function का ग्राफ। बात समझ में आ रही है? और आप देखो कितना मस्त ग्राफ है, कितना प्यारा ग्राफ है। आप यहाँ पे इस ग्राफ पे देखो, ऐसे सीढ़ियां चढ़ते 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 चाहे आप पहुंच जाओ ऊपर आसमान में, माया ही माया है। बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही? स्टेप्स हैं इस Function में। इस Function के ग्राफ को जब देखा मैथमेटिशियन लोगों ने, तो देखा कि यार कितने सारे स्टेप्स हैं, मस्त सुंदर सुंदर छोटे छोटे स्टेप्स हैं। इसी वजह से इन स्टेप्स को देख करके मैथमेटिशियन लोगों से रहा नहीं गया, उनका दिल पिघल गया और उन्होंने इस Function का नाम रख दिया स्टेप वाइज Function. क्या रख दिया? और स्टेप अप Function भी बोल देते हैं, क्योंकि स्टेप्स जो इसके ऊपर की तरफ जाते चले जाते हैं, तो इसको स्टेप अप Function भी बोल देते हैं या फिर इसको स्टेप वाइज Function भी बोल देते हैं। तो ये जो Function है इसका ग्राफ देख करके मैथमेटिशियन लोगों से रहा नहीं गया और उसका नाम जो है वो स्टेप वाइज Function उन्होंने रख दिया। ये जो ग्राफ बनाया है मैंने, ये ग्राफ किसका बनाया है? y equal to greatest integer x का मैंने ग्राफ बनाया है। I hope इस Function का ग्राफ एकदम आपको क्लियर होगा। इसकी डोमेन और रेंज याद होनी जरूरी है, डोमेन और रेंज याद होनी जरूरी है। ये बात एकदम क्लियर है कि x और ग्रेटेस्ट x में x जो है वो बड़ा होता है, बराबर भी हो सकता है। बात समझ आ रही है आपको? तो भाई देख लीजिए, स्क्रीन से मैं आउट हो जाता हूं, आप इसको आप इसको घूर लीजिए, आप जो है अपनी निगाहें एकदम चारों तरफ फैला करके इसकी डोमेन, रेंज और ग्राफ अच्छे से देख लीजिए। I hope एकदम क्लियर होगा आपको। अब देखिए कुछ और बातें करते हैं Greatest Integer Function की, कुछ और प्रॉपर्टीज का डिस्कशन करते हैं, ठीक है ना। Greatest Integer Function की डोमेन, रेंज, ग्राफ मालूम है और प्रॉपर्टीज मालूम है, और प्रॉपर्टीज मालूम है, तो मैं कहूंगा कि आप पूरे Greatest Integer Function से रूबरू हैं। आप पूरे Greatest Integer Function से रूबरू हैं। अगर आपको Greatest Integer Function की सारी प्रॉपर्टीज मालूम है, डोमेन, रेंज एंड ग्राफ मालूम है, तो बिहेवियर मालूम आपको चल ही गया है। सबसे पहली प्रॉपर्टी, आप x के ऊपर एक Greatest Integer Function लगाएं, दो लगाएं, आप कितने ही लगाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता। जो काम एक करेगा, जो काम एक करेगा वही काम दो, तीन, चार, पांच ज्यादा लगाने से भी वही काम होगा। जैसे कि 2.1 का Greatest Integer Function है, इसका आंसर आया 2, ठीक है। यहां पे 2.1 का Greatest Integer Function लिया, फिर उसका ले लिया, आंसर इसका भी 2 ही आना है। कैसे आना है? देखिए इसका जो आंसर है, ये बाहर वाली ब्रैकेट को यूं का यूं रखा, इस इसको देखो आप, इसका आंसर कितना आएगा, इसका आंसर 2 आएगा, इसका आंसर 2 आएगा, तो फिर फाइनल आंसर 2 आएगा। क्यों? क्योंकि एक इंटीजर है, ये एक इंटीजर है और इंटीजर को ये वाली ब्रैकेट बिल्कुल नहीं छेड़ेंगी, बाहर जाने देंगी। तो यहां से आप साफ साफ देख सकते हैं कि x के ऊपर आप एक बार Function लगाएं या दो तीन चार बार Function लगाएं, तो दो तीन चार बार से कुछ नहीं होने वाला। एक बार ने जो कर दिया, एक बार जो Greatest Integer Function लगने पे जो काम हो गया वो सफिशिएंट है, वही काम जो है मेंटेन रहेगा, वही आउटपुट मेंटेन रहेगा, चाहे आप कितनी दफे Greatest Integer Function को लगा लें, ठीक है। दूसरी और सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, मतलब काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, सबसे इंपॉर्टेंट तो क्या होता है, कुछ नहीं होता, सारी चीजें ही इंपॉर्टेंट होती हैं। आ, दूसरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, अगर x प्लस आई लिखा हो, Greatest Integer Function के अंदर x प्लस आई लिखा हो, तो इसको Greatest Integer Function x plus i लिख सकते हैं अगर i इंटीजर हो तो, if i is an integer. अगर i जो है वो इंटीजर हो तो i जो है इंटीजर हो तो i को इस ब्रैकेट से बाहर निकाल सकते हैं। अब ये बात कैसे समझ, समझनी है, कैसे समझ में आएगी, देखिए अगर Greatest Integer Function 3.8 प्लस 5 लिखा है और एक आदमी ने लिखा है Greatest Integer Function 3.8 प्लस 5, देखिए समझने वाली बात है, एक ने ऐसे लिखा, एक, एक ने ऐसे लिखा, मैं कहता हूं दोनों बराबर हैं। क्यों बराबर हैं, कैलकुलेट करके देख लेते हैं। इसका आंसर आएगा 3.8 प्लस 5 8.8, 8.8 का Greatest Integer Function आ गया 8, और इसका आंसर आएगा 3.8 का Greatest Integer Function 3, 3 प्लस 5 इज इक्वल टू 8। देखिए बराबर आंसर आ चुके हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि कोई इंटीजर इस ब्रैकेट के अंदर फंसा हो तो उसको पकड़ के बाहर निकालने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर 3.8 को बाहर निकाल दोगे तो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। अगर आप 3.8 को बाहर निकाल दोगे और 5 को अंदर रखोगे, फिर आंसर जो आएगा वो 8.8 आ जाएगा, और हमें जो है आप मालूम है कि आंसर तो इसका 8 है। तो अगर इंटीजर इस ब्रैकेट के अंदर फंसा हो, ध्यान से देखें, इंटीजर अगर ब्रैकेट के अंदर हो तो उसको आप बाहर निकाल सकते हो, करेक्ट है ना एकदम। तो यहाँ पे ये लिखा मैंने कि इस ब्रैकेट के अंदर कोई अगर इंटीग्रल वैल्यू है उसको पकड़ के बाहर भी निकाल देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली आपकी, आंसर वही आने वाला है। बात समझ आई आपको? सो, चलते हैं आगे। मैं फिर से कहता हूं लल्लू लाल Function नहीं है, ये अच्छा Function है और पूरी कैलकुलस में जो है इस Function की इंटर, ये पूरा इंटरफेयर करेगा पूरी कैलकुलस में, और सारी प्रॉपर्टीज, इसका बिहेवियर मालूम है, तो देखिए आपको कोई समस्या नहीं आने वाली, ठीक है। अगली बात करते हैं प्रॉपर्टी नंबर 3 की। Next property, that is property number third, very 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 important property. ये प्रॉपर्टी ये कहती है कि आप ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स और ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस एक्स को प्लस करते हो, आप ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स और ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस एक्स को प्लस करते हो तो दो में से ही कोई एक वैल्यू आएगी, या तो माइनस वन आंसर आएगा या आंसर जीरो आएगा। बड़ी मस्त बात है यार ये तो। मतलब ये हुआ कि ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स में ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस एक्स जोड़ेंगे तो आंसर या तो माइनस वन आएगा और या जीरो आएगा। और ये प्रॉपर्टी ये भी बताती है कि आंसर माइनस वन तब आएगा अगर x इंटीजर ना हो तो, x do not belong to integers, x integer ना हो तो, और जीरो तब आएगा अगर x इंटीजर हो तो। तो इसने कहा है कि अगर x की वैल्यू इंटीजर होगी तो, ध्यान से सुने मेरी बात को, अगर x की वैल्यू इंटीजर होगी तो, x की वैल्यू इंटीजर होगी तो greatest integer x plus greatest integer minus x जुड़ करके जीरो आएगा, और अगर x की वैल्यू इंटीजर नहीं हुई, नहीं हुई तो greatest integer x plus greatest integer minus x जुड़ करके माइनस वन आएगा। आइए इस बात को देख लेते हैं, आइए इस बात को देख लेते हैं। मान लो इंटीजर वैल्यू लेते हैं, यहां पे देखिए इंटीजर वैल्यू लेकर के देखते हैं, आप देखिए इंटीजर वैल्यू लेकर के देखते हैं, इसका आंसर कितना आया, ये फाइव होगा, ये minus five zero, seven minus seven zero. सीधी सी बात है, अगर इंटीजर लोगे एक्स की जगह पे तो greatest integer x, greatest integer x plus greatest integer minus x, ये कंफर्म्ड है जीरो आएगा। अगर एक्स की वैल्यू आपने क्या ले ली तो इंटीजर ले ली तो, बात समझ आ रही है। और अगर आप एक्स इंटीजर नहीं लेते हो, जैसे आपने ले लिया 3.1, ग्रेटेस्ट इंटीजर 3.1 plus greatest integer minus 3.1, इसका आंसर देखते कितना आएगा। देखो ग्रेटेस्ट इंटीजर 3.1 तो 3 होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस 3.1 ये माइनस फोर होगा, क्योंकि 3.1 से जस्ट छोटा इंटीजर 3 है और माइनस 3.1 से जस्ट छोटा इंटीजर माइनस फोर है। दोनों को जोड़ोगे तो देख लीजिए आंसर माइनस वन आएगा। ओ बहुत बढ़िया, बात बिल्कुल एकदम सही है, माइनस वन। अगर 4.8 ले लिया, greatest integer 4.8 plus greatest integer minus 4.8 जो है, इसका आंसर देखते हैं कितना आएगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर 4.8 ये 4 होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस 4.8 ये माइनस फाइव होगा। 4.8 से जस्ट छोटा इंटीजर 4 है, माइनस 4.8 से जस्ट छोटा इंटीजर माइनस फाइव है। 4 और माइनस फाइव को जोड़ा तो आंसर कितना आया, माइनस वन आया। बात एकदम साफ है, बात एकदम समझ में आई है कि भाई देखो greatest x plus greatest minus x का जोड़ जो है माइनस वन होगा अगर यहां पे जो एक्स है ये इंटीजर नहीं है, दिस इज नॉट इंटीजर, ये इंटीजर नहीं है, लेकिन यहां पे ये इंटीजर है, तो यहां की एंट्री अगर इंटीजर ना हो तब आंसर माइनस वन आना है। यही इस प्रॉपर्टी में मैंने लिखा है कि greatest x plus greatest x plus greatest minus x, इसकी वैल्यू जो है जीरो होगी अगर एक्स इंटीजर है तो, और इसकी वैल्यू माइनस वन होगी अगर एक्स इंटीजर नहीं है तो। और ये जो बातें हैं ये मैंने एग्जाम्पल लेकर के बता भी दिए, ठीक है ना। ये एग्जाम्पल्स के माध्यम से, ऑब्जर्वेशन के माध्यम से हमने यहाँ पे सीख भी लिए हैं, करेक्ट है। और एक बात और मेंशन कर दूं यहाँ पे, हालांकि मैं पहले भी लिख चुका हूं, देखिए यहाँ पे मैं लिख दिया है कि जो ग्रेटेस्ट एक्स है, ये एक इंटीजर आएगा जो x से छोटा हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। बराबर तब होगा जब x क्या होगा, हमारा इंटीजर होगा। देखिए चारों की चारों जो प्रॉपर्टीज हैं, चारों की चारों जो प्रॉपर्टीज हैं, अगर ये प्रॉपर्टीज अपने को मालूम है, Greatest Integer Function की डोमेन रेंज और उसका ग्राफ अपने को मालूम है, तो Greatest Integer Function आप मान लीजिए आपका हो गया है भन्नाट। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो चलते हैं आगे। स्क्रीन पे आपके सामने मैंने एक छोटा सा सवाल दिया है, ठीक है ना। प्रॉपर्टीज का प्रयोग करके आप इस सवाल को कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सेशन को पोज करना है, सेशन को आ, सेशन को पोज करना है और इस सेशन को पोज करके आप आ, को इस सवाल का सॉल्यूशन निकालना है। सवाल है सोल्व फॉर एक्स। यहाँ पे एक इनइक्वालिटी है, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करने वाला x कौन सा है या कौन से हैं, एक है ज्यादा है, जो कुछ भी है आपको बताना है, ठीक है। सेशन को पोज करके खुद अटेम्प्ट करें, अटेम्प्ट करने के बाद अपना जो भी आंसर आए या हो सकता है ना भी हो, पूरा एफर्ट लगाने के बाद फिर सोल्यूशन को आगे देखें, ठीक है। देखिए सोल्यूशन क्या है, सोल्यूशन कुछ इस प्रकार से है। यहां पे देखिए चार ब्रैकेट इस प्रकार से लगी हुई हैं, बात समझ आ रही है। अब देखिए यहां पे समझना ये होगा, यहां पे हमें यह समझना होगा कि ये जो क्वांटिटी है, यहां पे हमें क्या समझना होगा कि ये जो क्वांटिटी है, ये क्वांटिटी एक इंटीजर है। ये क्वांटिटी क्या है, इंटीजर है। और इंटीजर क्वांटिटी मैंने अभी सिखाया था इस प्रॉपर्टी में, देखिए आप, मैंने सिखाया था कि इंटीजर क्वांटिटी जो है इसको बाहर निकाल सकते हो ब्रैकेट से, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये क्वांटिटी इंटीजर है, क्यों? क्योंकि ग्रेटेस्ट इंटीजर x जो है वो हमेशा इंटीजर ही आता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर x जो है इसका आंसर मैं आपको बता चुका हूं, इसका आंसर इंटीजर ही आता है। तो ये क्वांटिटी इंटीजर है, इसलिए इसको पकड़ करके इस ब्रैकेट, इस ब्रैकेट, इस ब्रैकेट, सारी ब्रैकेट से बाहर निकाल सकते हैं आप, क्योंकि इन ब्रैकेट से बाहर भी निकालोगे तो कोई फर्क नहीं आएगा। तो जब इस इसको आप बाहर निकाल दोगे, यहाँ यहाँ बिल्कुल बाहर निकाल दोगे, तो हमारे पास बचेगा ग्रेटेस्ट इंटीजर x, यहाँ पे कुछ ऐसी सिचुएशन बचेगी x plus x plus x plus x, कुछ यूं करके ग्रेटर देन 17, ठीक है। और देखिए अब आप यहाँ पे ऑब्जर्व कीजिए, मैंने क्या किया, मैंने इस वाली को इंटीजर थी तो पूरा बाहर निकाल दिया, ठीक है, बाहर यहाँ पे ये आ चुकी है। अब मैंने इसको ऑब्जर्व किया, यहाँ पे इस ब्रैकेट के अंदर जब इसको ऑब्जर्व करेंगे तो आपको बात समझ में आएगी कि भाई ये भी इंटीजर है, ये भी इंटीजर है, ठीक है ना, ये भी इंटीजर है, तो ये भी बाहर निकल के आएगी। तो जब ये बाहर निकल के आएगी तो greatest integer x plus greatest integer x, ठीक है, तो इसके बाहर निकलने के बाद यहाँ जो बचेगा वो बचेगा कुछ इस प्रकार से। बात समझ आ रही है? और यहाँ पे फिर से वही काम करना है अपने को। इस क्वांटिटी को देखें, ये क्वांटिटी जो है ये एक इंटीजर क्वांटिटी है, ये एक इंटीजर क्वांटिटी है, और इस इंटीजर क्वांटिटी को जब आप बाहर निकालेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाएगी, greatest integer x plus greatest integer x plus greatest integer x plus greatest integer x is greater than 17। तो आप देख सकते हैं एक दो तीन चार, four times, four times greatest integer x, ये हो गया ग्रेटर देन 17, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया greatest integer x is greater than 17 by 4, greatest integer x is greater than, ये हो गया 4.2, अप्रोक्सीमेटली बात कर रहा हूं मैं, greatest integer x is greater than 4.2। आपको ये मालूम है, आपको ये मालूम है कि, आपको ये मालूम है कि ये जो ग्रेटेस्ट इंटीजर x है ये एक इंटीजर होता है। ये क्या होता है? ये होता है एक इंटीजर होता है, और 4.2 से बड़े इंटीजर होने चाहिए। तो 4.2 से बड़े का मतलब क्या है? अगला तो 5 या 5 से बड़े होने चाहिए। सीधी सी मीनिंग यहां से ये है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर x की जो वैल्यू है, यहां से बिल्कुल साफ साफ देखने को मिलना, मिल गया अपने को कि जो ग्रेटेस्ट इंटीजर x की वैल्यू है वो 5 या 5 से बड़ी है। क्यों लिखा मैंने ऐसा? क्योंकि यहाँ पे लिखा है ग्रेटेस्ट इंटीजर x 4.2 से बड़ा होना चाहिए। अरे भैया इंटीजर होता है ये, 4.2 से बड़े का मतलब है 5 या फिर 5 से बड़े, 6 7 8 ऐसे होना चाहिए, 5 या 5 से बड़ा, 6 7 8, समझ में आ रही कि नहीं आ रही? 4.2 से बड़े का मतलब है 4.2 या उससे बड़ा, 5 6 7 इस प्रकार से होना चाहिए। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर x यहां समझ में आ गया कि 5 या फिर 5 से बड़ा होना चाहिए, ठीक है ना। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर x 5 या उससे बड़ा कब होगा, ध्यान से सुनना, ग्रेटेस्ट इंटीजर x 5 या उससे बड़ा कब होगा? जब x की वैल्यू 5 या उससे बड़ी होगी। ये बात समझनी जरूरी है, क्योंकि x की वैल्यू देखिए, x की वैल्यू देखिए 5 जब होगी, x की वैल्यू 5 तब होगी तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर 5 आ जाएगा। X की वैल्यू 5.1 होगी तो भी 5 रहेगा, मतलब 5 से बढ़ाते चले जाओ 5 या उससे बड़ा आंसर मिलेगा आपको। बट x की वैल्यू अगर आप 4.9 रख दोगे, x की वैल्यू 4.9 अगर आप रख दोगे तो आंसर 4 आ जाएगा, और 4 5 से बड़ा नहीं है ना ही बराबर है, तो 4.9 भी बिल्कुल अलाउड नहीं है। x की वैल्यू 5 रखनी पड़ेगी आपको, 5 यहां पे रखनी पड़ेगी, तब उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर या तो 5 आएगा, और 5 से बड़ी रखते जाओगे आप तो 5 या 5 से बड़ा आपको आंसर मिलेगा। तो x की कौन सी वैल्यू रख सकते हैं, यहां पे एनालिटिकल थिंकिंग की जरूरत है। यहां से ये वाला जो स्टेप लिखा ये मैथमेटिकल स्टेप नहीं है, ये एनालिटिकल स्टेप है, एनालिटिकल स्टेप है। मैथ्स में बहुत सारे स्टेप्स मैथमेटिकल होते हैं, बहुत सारे एनालिटिकल होते हैं। तो यहां से यहां कोई मैथमेटिकल हरकत जो मैंने की वो दिमाग से सोच के की, वो मैथमेटिकल इक्वेशंस के थ्रू नहीं की, कोई मैथमेटिकल इक्वेशन सॉल्व नहीं करी मैंने। और यहां से ये भी जो मैंने लिखा है ये भी एनालिटिकल स्टेप है। यहां दिमाग लगाते हुए, बुद्धि लगाते हुए लिखा मैंने कि हाँ यार ये तो इंटीजर होगा, 4.2 से बड़ा तो 5 होता है, 5 या 5 से बड़ा इंटीजर होना चाहिए। तो सवाल में कहा गया था कि x के लिए सोल्व करो, सवाल में कहा गया था कि x के लिए सोल्व करो, तो मैंने बोल दिया x जो हमारे हैं वो होंगे ग्रेटर देन या फिर इक्वल टू 5।
करेक्ट है एकदम। तो ये पूरी कहानी थी Greatest Integer Function के ऊपर। इसमें मैंने ये थोड़ा अच्छा सवाल तुमको कराया है। Greatest Integer Function की आ, सारी प्रॉपर्टीज आपको बता दी हैं, डोमेन रेंज ग्राफ बता दिया है, याद होना चाहिए, मेरी इस बात को याद रखना। नोट्स प्रॉपरली बनाइए आप, हर Function के नोट्स प्रॉपरली बनाइए, Function आपका मस्त हो जाएगा। ट्वेल्थ क्लास में फिर कैलकुलस आपकी बहुत भन्नाट हो जाएगी। नोट्स एकदम बहुत प्यारे होने चाहिए, बिल्कुल सारी बातें उसमें आपकी लिखी होनी चाहिए, जो भी सवाल करवाऊं नोट्स में वो सवाल होने चाहिए, लिखे होने चाहिए। तो Greatest Integer Function में इतना ही। इस क्लास में हम एक ही Function करेंगे, जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी उसमें एक से ज्यादा Function हम करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आगे छोटे-छोटे Function आने शुरू हो जाएंगे। सो फिर वही हमारी हालत है, फिर छोड़ना होगा, फिर जाना होगा, बिल्कुल मन नहीं है लेकिन जाना होगा। और आप लोगों से बड़ी अटैचमेंट अभी हो गई है, जाने का बिल्कुल मन नहीं करता, लेकिन जाना पड़ेगा। फिर से आना है तो अभी जाना होगा। फिर से गुलाबी हंसी के साथ, गुलाबी हंसी के साथ आज की क्लास को खत्म करते हैं। मोटी मोटी आंखें, मोटी मोटी आंखें, तीखी नाक और ये लंबी मुस्कान, ये लंबी मुस्कान, और आज का लेक्चर फिनिश। फिर मिलेंगे, दुआओं में याद रखना।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.